हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज के इस डिजिटल वर्ल्ड में फ्रॉड करने का लेवल कहाँ तक पहुँच चुका है ये सोचकर बड़ी हैरानी होती है। मैं आपको अपना ही एक वाक्य बताऊं, अभी नाइन्थ नवंबर को ही, यानी कुछ दिन पहले ही, इवनिंग में सिक्स पीएम के अराउंड मेरे पास एक कॉल आती है। मैंने वो कॉल पिक की, मैंने कहा हेलो, उधर से आवाज आती है कि राजीव जी कैसे हैं? मैंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने कहा सर बताइए, मैंने पहचाना नहीं, अननोन नंबर था तो पहचानते कैसे? कहते सर कोई बात नहीं, पहचान लेंगे, और घर परिवार में सब ठीक ठाक हैं? मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, सब कुशल मंगल। मैंने कहा बिल्कुल ठीक, सही है सर। तो फिर उधर से वो बोलते हैं कि अभी भी नहीं पहचाना? मैंने कहा सर नहीं पहचाना। कहते हैं अरे शर्मा जी बोल रहा हूँ। मैंने कहा जी शर्मा जी बताइए। कह रहे पहचान लिया। अब मैं आपको बताऊं, आपको अगर मालूम हो तो अभी सीए इंस्टीट्यूट के इलेक्शन आने वाले हैं। अभी दिसंबर आने वाला है ना, दिसंबर में सिक्स्थ और सेवन्थ को ही आसपास ही इलेक्शन है। अब इलेक्शन के के उस लिए मेरे पास डेली बेसिस पर एक दो कॉल आ जाते हैं कि सर आप हमें सपोर्ट कीजिएगा, आप हमें सपोर्ट कीजिएगा। तो जब उन्होंने कहा कि मैं शर्मा जी बोल रहा हूं तो मुझे लगा कभी ऐसा तो नहीं कभी इलेक्शन के रेस्पेक्ट में ही कॉल आया हो और मैं अब इस तरह से बात हो, बातें होती हैं। जब उन्होंने कहा कि मैं शर्मा जी बोल रहा हूं, मैंने कहा ठीक है शर्मा जी बताइए। यानी मैंने उन्हें यह जाहिर किया कि हाँ मैंने पहचान लिया है। कहते जब उन्हें ये लगा कि मैंने पहचान लिया है तो उन्होंने उन्होंने उधर से मेरे पास वो क्या बोलते हैं, वो कहते हैं कि राजीव जी एक बात बताइए, आज फोन पे या पेटीएम में कोई प्रॉब्लम चल रही है क्या? मैंने कि सुबह से दो तीन बार पेमेंट आनी थी हमारे पास, लेकिन आज पेमेंट नहीं आ रही है। मैंने कहा सर दो तीन पेमेंट तो मैं भी कर चुका हूं, मुझे तो इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आ, लगी किसी भी ऐप में। अच्छा, जब उन्होंने फोन पे और पेटीएम का नाम लिया तो मैं समझ गया कि अब तो सीए इंस्टीट्यूट मेंबर्स का ये कॉल नहीं है, यानी इलेक्शन के लिए तो ये कॉल नहीं आया है। फिर वो कहते हैं यार पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही है, कहीं से मेरे पास पेमेंट आनी है, कहीं से उनके पास पेमेंट आनी है, कहीं से मेरे पास पेमेंट आनी है और मेरे अकाउंट में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, तो इसलिए मैंने आपका नंबर दे दिया है। यानी उन्होंने मेरा नंबर पेमेंट रिसीव करने के लिए कहीं पर दे दिया है।
मैंने कहा सर आप मेरा नंबर मत दीजिए। कहते सर क्यों? मैंने कहा सर मेरा जो अकाउंट है वो इनकम टैक्स से लिंक्ड है, इनकम टैक्स से लिंक्ड है, आप मेरे अकाउंट में कोई भी पेमेंट कराएँगे तो मुझे तो अपनी इनकम शो करनी पड़ जाएगी। मैंने इस, जब मुझे समझ आ गया था कि वो कोई अननोन पर्सन है तो मैंने इस तरह से बात की। कहते अरे राजीव सर मैंने तो आपको आपका नंबर वहाँ पर दे भी दिया, चलो चलो एक काम करता हूँ मैं वहाँ से मना कर देता हूँ कि आपके नंबर पर पेमेंट ना की जाए। मैंने कहा हाँ ठीक है सर आप मना कर दीजिए। इधर फोन कट हुआ और फोन कट होते ही मैंने एक मैसेज, टेक्स्ट मैसेज रिसीव किया पेमेंट रिसीविंग का। अब वो आपको टेक्स्ट मैसेज दिखाता हूँ मैं आपको, वो टेक्स्ट मैसेज क्या था ये देखिएगा जरा, ये देखिए, ये टेक्स्ट मैसेज मुझे रिसीव हुआ। फोन कट होते ही टेक्स्ट मैसेज रिसीव हुआ और टेक्स्ट मैसेज एक बार देखें, rupee twenty thousand credited to bank account X X X X X on ninth November two thousand twenty four by account linked to VPA. ये nine eight six eight seven two four one double nine ये मेरा नंबर है जहाँ पर पेमेंट हम रिसीव कर, कर सकते हैं, करते भी हैं। ये हमारा नंबर है। एट द रेट पेटीएम, अब ये तो आपको पता है यूपीआई में अगर आपने फोन पे पर, अ, यूपीआई बना रखी है तो आपका नंबर होगा एट द रेट वाईबीएल या आईबीएल होता है, पेटीएम पर एट द रेट पेटीएम हो जाता है, इसमें कोई बड़ी बात तो थी नहीं। रेफरेंस आईडी, ये इन्होंने हमें रेफरेंस आईडी दी, ऑनलाइन पेमेंट रिसीव हुई है। ये काम इतना तुरंत में हुआ कि मतलब आप, मैं आपको बताऊँ, मुझे सोचने का भी टाइम नहीं मिला। इधर फोन काटा भी नहीं और तुरंत मैसेज, मैंने कहा यार ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज आ गए। अब मैसेज तब तो जब मैसेज आता है तो नोटिफिकेशन में आता है, नोटिफिकेशन में सिर्फ एक दो लाइन दिखती है तो उसमें दिखा twenty thousand credited to your account. मुझे भी लगा यार ये तो ट्वेंटी थाउजेंड की पेमेंट आ गई। अच्छा ट्वेंटी थाउजेंड की पेमेंट आ गई, लेकिन जैसे ही मैसेज आया तुरंत उनका दोबारा से कॉल आ गया। यानी ये सब कुछ सिर्फ बीस से पच्चीस सेकंड के अंदर हुआ। दोबारा से उन्होंने कॉल आया, मैंने वो कॉल पिक नहीं किया, मैंने कहा जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, पहले देख लेता हूं। फिर मैंने जब देखा तो मैंने कहा अकाउंट नंबर, ये देखना जरा, अकाउंट नंबर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट हो, अकाउंट नंबर जब एक्स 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 करके लिखते हैं तो आपको ध्यान होगा लास्ट वाली कुछ डिजिट तो आपको देते ही हैं, वो कुछ भी नंबर हो, लास्ट वाली कुछ, कुछ डिजिट्स तो होती ही हैं। दूसरी बात मुझे फिर यह भी याद आया कि जब पेमेंट रिसीव होती है, क्रेडिट होती है, डेबिट होती है, तो अकाउंट बैलेंस भी शो कर देता है बैंक। मैंने क्या किया, थोड़ा टाइम रुककर उसी दिन का चार बजे मेरे पास एक पेमेंट आई थी, मैंने वो मैसेज देखा, ये देखिए ये मैसेज, अब ये ओरिजिनल बैंक का मैसेज है, चेक करो जरा। बैंक कैसे मैसेज भेजता है, योर अकाउंट, देखिए अकाउंट नंबर देखिए, एक्स एक्स, फिर मेरे अकाउंट की लास्ट डिजिट्स यहाँ पर आपको शो हो रही हैं 9198। Is credited for INR 1300 से अकाउंट क्रेडिट किया गया है ऑन नाइन्थ नवंबर 24, टाइम दे रखा है through UPI. Available balance account में एट प्रेजेंट ये अमाउंट क्रेडिट होने के बाद कितना बैलेंस हो गया है, ये बैलेंस इन्होंने बता दिया जो मैंने ब्लर कर दिया है यहाँ पर। यूपीआई रेफरेंस आईडी दे रखी है, download PNB one PNB, PNB का मेरा अकाउंट है। आपको समझ आया? यानी मुझे ये तो पता चल गया कि ये फ्रॉड मैसेज है। दूसरी बात अगर देखी जाए, ये देखो, मैंने फिर आपको कंपैरिजन के लिए मैं दोनों मैसेज दिखा भी देता हूं एक साथ। ये फ्रॉड वाला मैसेज है जो जल्दबाजी में मुझसे क्या चाहता था कि ये मैसेज देखकर मैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दूं, और अगर मैं जल्दबाजी करता तो शायद कर भी देता। और ये हमारा ओरिजिनल मैसेज है जो मैंने अभी आपको पढ़ाया। कमाल की बात, कमाल की बात क्या है, जिस नंबर से मेरे पास कॉल आया था उसी नंबर से उसी बंदे ने मुझे मैसेज भेजा, और वो नंबर आप देखिए, ये वो नंबर है, ये रहा वो नंबर। अब मुझे पता चल गया कि ये बंदा फ्रॉड करके मुझसे पैसे लेना चाह रहा था। ये नंबर मुझे पता तो चल गया, मैंने क्या किया, इस नंबर को मैंने फोन पे पर डाला चेक करने के लिए, वो शर्मा जी जो बोल रहे थे, ये नंबर मैंने फोन पे पर डाला तो आपको पता है फोन पे पर जो अकाउंट में नाम होता है वो नाम शो हो जाता है। इसका नाम हमें शो हुआ सुखविंदर सिंह। क्या नाम शो हुआ? सुखविंदर सिंह। मैंने फिर यही नंबर मेरे ख्याल से गूगल पे या पेटीएम पर डाला, वहां पर भी ये नाम शो हुआ सुखविंदर सिंह। अब मैं ये चाह रहा था कि एक बार आप देख रहे हैं ये मैसेज कितने बजे आया था, छह बजकर पांच मिनट पर। मैंने फिर उसे छह बजकर बीस मिनट पर वापस मैसेज किया। मैंने, अब मुझे पता तो चल गया फ्रॉड, मैंने कहा देखता हूं अभी आगे क्या करना कहना चाहता है। मैंने कहा यार पैसे तो आ गए, अब करना क्या है ये तो बताओ। मैंने कहा यार पैसे तो आ गए। उसे कॉल किया मैंने, उसने कॉल नहीं उठाया, इस मैसेज का रिप्लाई नहीं किया। थोड़ी देर बाद मैंने इसे मैसेज और किया, थोड़ी देर बाद मैंने इसे मैसेज ये भी किया, मैंने कहा सुखविंदर जी क्या करना है इन पैसों का ये तो बताइए। अब तो वो मेरे ख्याल से टेंशन में होगा कि नाम कैसे पता चला। आपको मैं ये वीडियो बनाकर इतनी बातें क्यों कर रहा हूं, देखो आप स्टूडेंट्स हैं, आपको पता है आप इस तरह के फ्रॉड में कभी नहीं आएंगे, लेकिन अगर जल्दबाजी में कुछ किया गया तो आप इस तरह के फ्रॉड में फंस सकते हैं। प्रोफेशनल होने के बाद अगर मैं इतना कंफ्यूज हो गया था, क्योंकि वो ज्यादा टाइम नहीं देते हैं सोचने का, बहुत जल्दबाजी में काम करेंगे, तो नॉर्मल इंसान के लिए ये कितनी बड़ी बात होगी आप समझें। आप नहीं फंसेंगे ठीक है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, प्रोफेशन से उनका कोई लेना देना नहीं है, छोटी मोटी जॉब करते हैं, लेकिन वो भी आजकल फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे सब यूज़ करते हैं। उन लोगों को इस तरह से फंसाया जाना कितनी आसान काम, कितनी आसान बात होगी, आप समझ सकते हैं। तो देखिए, इस मैं आपसे कहूँगा कि इस तरह के फ्रॉड से बचना बहुत ज़रूरी है और उन लोगों को बचाना बहुत ज़रूरी है जो इस चीज़ को शायद ना पहचान पाएँ। मैं मैराथन अपनी चैनल पर डालता हूँ, मैं क्लासेस आप अपने चैनल पर डालता हूँ, टेस्ट के लिए मैं अपने चैनल पर वीडियो बनाकर डालता हूँ। मैं कभी ये नहीं कहता कि आप लाइक करें या शेयर करें। क्यों? आप स्टूडेंट हैं, आपको मेरा दिया गया कॉन्सेप्ट अगर बहुत अच्छा लगा, समझ आया, तो नॉर्मल सी बात है आप अपने आप किसी दूसरे फ्रेंड को शेयर कर देंगे, तो उसमें कहने वाली क्या बात है। लेकिन ये वीडियो जो है, इस वीडियो के लिए मैं आपसे कहूंगा कि प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और ये कोई स्टूडेंट्स के लिए तो वीडियो स्पेशली स्पेशली है नहीं, तो इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मेरा ये वीडियो बनाना और आपका इस वीडियो को शेयर करना शायद किसी के साथ होने वाले फ्रॉड को रोक सके। और आप मानिएगा, अगर किसी इस वीडियो को देखकर, मेरे वीडियो बनाने या आपके शेयर करने से अगर एक इंसान के साथ होने वाला फ्रॉड भी रुक गया, बच गया वो बंदा, तो इस वीडियो को हमारे बनाने और आपके शेयर करने का जो ऑब्जेक्टिव है वो पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.